ये जो दावा करते हैं, ये तो रहते नहीं सीतामढ़ी में, ये तो जनता का वोट लेते हैं और अपने कारोबार में रहते हैं। तो ये तो कहते हैं कि दूसरे को टिकट मिलेगा तो उनको हम एकदम स्वीकार नहीं करेंगे।
स्वीकार नहीं करेंगे।
अरे भाई 2009 में हम JDU से लड़ रहे थे, JDU से मंत्री थे, ये तो पूरा ठेवना भिरा करके विरोध किए, तो इनके विरोध से क्या हुआ? लाख से ज़्यादा वोट से जीत गए। अच्छा एक बार बताइए, अब क्या, अब जो पाँच हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार वोट जिनको आता हो, अगर वो भी नेता है तो हम स्वागत करते हैं ऐसी राजनीति को।
मतलब आप उनको नेता ही नहीं मानते हैं।
पद लोलुप आदमी मैं हूँ नहीं, और आता तो मैं चुनाव हार जाता क्या? हम दल नहीं बदल के चले गए होते। हम
2024 के लोकसभा चुनाव की जो सुगबुगाहट है वो लगातार जारी है, लेकिन सीतामढ़ी लोकसभा एक ऐसी सीट है जो एक तरह से हॉट सीट बन गई है, इसलिए कि दावेदारी अभी से होने लगी है और जनता दल यूनाइटेड के नेताओं ने कहना शुरू कर दिया है कि वो सीट हमारी है। उसमें से एक सभापति है बिहार विधान परिषद के Devesh चंद्र ठाकुर। उन्होंने कहा कि सियासी किसी की औकात नहीं कि सीतामढ़ी में चुनाव जीत के दिखा दे, जबकि वहाँ पर Arjun Rai जो पूर्व एमपी रहे, उन्होंने बड़ा विकास का काम किया। उनके नेताओं ने, उनके कार्यकर्ताओं ने लगातार कहा कि Arjun Rai फिर से सीतामढ़ी को चाहिए। हमारे साथ बात करने के लिए Arjun Rai खुद मौजूद हैं। उन्होंने तो दावा कर दिया और सियासी चैलेंज भी आप लोगों को दिया कि भाई किसी की औकात नहीं कि मेरे सामने कोई टिक जाए। उन्होंने एकदम खुल करके कहा सब जगह।
हर कमज़ोर आदमी बड़ी बात करते हैं, तो उनको तो मैंने दो दिन पहले ही जो उन्होंने सवाल किया था मैंने जवाब दिया कि वो तो दस हज़ार पंद्रह हज़ार वोट ला के चुनाव जीतते हैं, इतने तो हमारे पास सैकड़ों कार्यकर्ता है।
हम्म।
जहाँ तक सीतामढ़ी में कोई जीत नहीं सकता है, उनको ये मालूम होना चाहिए जिस समाज में मैं पैदा लिया हूँ पचास साल वहाँ एमपी रहा है, ये रिकॉर्ड बता रहा है। और ये जो दावा करते हैं, ये तो रहते नहीं सीतामढ़ी में, ये तो जनता का वोट लेते हैं और अपने कारोबार में रहते हैं। तो बाहर जो रहता है, जनता से कटा रहता है, उनको जनता के सच्चाई मालूम नहीं है। हमारा जीवन ही लोगों के लिए समर्पित है। अगर मुझे मौका मिल गया होता लंबे समय तक तो आज सीतामढ़ी बिहार तो छोड़ दीजिए, देश के सबसे अगली पंक्ति वाला कुछ जिला होता उसमें होता। हमारा तो संकल्प है कि सीतामढ़ी को गरीबी, लाचारी, मजबूरी से निकाल करके पूरे विकास के दौर में इस रफ्तार से दौड़ा दें कि लोग समझ जाए कि वोट में एक, वोट का इकबाल कितना होता है। मुझे मालूम है, तब तो मैं कह रहा हूँ कि पाँच साल में जो काम हुए वो काम उलट करके देख लीजिए, मेरे प्रयास से एक एक काम जोड़ लीजिए, चाहे वो रोड नेटवर्क के क्षेत्र में हो, चाहे नक्सल जिला बना के आईएपी योजना से जोड़ने का क्षेत्र हो, चाहे रेल हो, ट्रेन चलने से हो, चाहे नेशनल हाईवे हो या राज्य सरकार के सहयोग से स्टेट हाईवे या अन्य तरह के जो हमने प्रयास किए हैं, उसका तो रिजल्ट दिखाई दे रहा है। हम तो नदियों के जल प्रबंधन पर भी पायलट प्रोजेक्ट बनाए भारत सरकार से, कुछ योजनाएँ बन भी गई। अगर बन गया होता तो आज सीतामढ़ी, ये सीतामढ़ी नहीं रहता। ये बात सही है कि जनता आ, एक ऊपर के विषयों को सोच करके, ज़मीनी हकीकत को नहीं समझ करके हमें मौका नहीं दी है। बावजूद मैं तो जनता के बीच 24 घंटे लगा हूँ। हमने बता दिया ना कि मेरे जीवन का संकल्प है सीतामढ़ी, एक कोई लेख जनता के वोट लेके व्यापार करना मेरा संकल्प नहीं है।
लेकिन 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 Arjun Rai जी वो ये कह रहे हैं कि सर्वे करा ले, वो एक चैलेंज जो होता है क्रिकेट मैच के जैसा कि टॉस करा लीजिए कौन जीतेगा, किसके लिए किसके अनुकूल बैटिंग पिच है, बॉलर कैसा है, वो आपको या आप जैसे नेताओं को वो कह रहे हैं कि आप सर्वे करा लीजिए कौन ज्यादा पॉपुलर है।
इनके इस बात से तो मैं सौ फीसदी सहमत हूँ।
हम्म।
और वो नेता के पास जाके बता दें, अपने नेता के पास, हमने तो अपने नेता को ऑलरेडी कह रखा है, हमने अपने नेता श्री तेजस्वी यादव जी को ऑलरेडी कह रखा है कि सौ में सत्तर फीसदी लोगों का अगर प्यार मोहब्बत समर्थन मेरे पक्ष में है तब मुझको लाइए, नहीं तो आप नेता हैं, आपका तो जो निर्णय है अंत अंत तक वही हमें मानना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम तो पार्टी के निष्ठावान कार्यकर्ता है, मैंने ऑलरेडी नेता को कह रखा है। और ये सर्वे होगा तो इनको पता नहीं है, इनको दो फीसदी लोग का भी समर्थन मिलने वाला नहीं है।
वो तो कह रहे हैं कि हम पॉपुलर हैं, पूरा सीतामढ़ी का लोग हमसे प्यार करता है, मैं ही एक ऐसा नेता हूं जो विवादित नेता नहीं हूं, तो लगातार कह रहे हैं, तो खुल करके कह रहे हैं वो।
कोई नेता रहे तब तो विवादित है, गैर विवादित हो। अच्छा एक बात बताइए, अब क्या, अब जो पाँच हजार, सात हजार, आठ हजार, दस हजार वोट जिनको आता हो, अगर वो भी नेता है तो हम स्वागत करते हैं ऐसी राजनीति को।
मतलब आप उनको नेता ही नहीं मानते हैं।
तो वहाँ तो कितने मुखिया हैं, कितने जिला परिषद के माननीय सदस्य उनको वोट आते हैं उतने। तो नेता होने के लिए मास में जाना पड़ता है। हम एक अगस्त से लोक संवाद यात्रा पर हर गांव में दो घंटे डेढ़ घंटे की सभा करता हूँ, जनता को देता हूँ माइक की क्या हमसे उम्मीद थी जो हमने पूरा नहीं किया, क्या हमसे आप उम्मीद करते हैं, आप बताइए, और जो हम बोलते हैं उसका काट करिए। तो जनता तो काट नहीं कर रही है, पाँच महीने हो गए।
एक और सवाल, आपको कहा कि वो बाहरी है, मैं सीतामढ़ी का हूं, उन्होंने कहा, दावा किया और कहा कि वो बाहरी है।
मैं बता दूं, मैं बाहरी कैसे हो सकता हूं, मैं तो ट्वेंटी फोर आवर सीतामढ़ी में ही रहता हूं। एक एक सवाल, एक एक समस्या से जूझता हूँ। हारने के बाद भी मैं लगातार लोग के बीच में हूँ निस्वार्थ भाव से, ताकि मेरे मन में उनके प्रति प्रेम है। बाहरी तो वो है जो जनता के वोट लेकर के दूसरे स्टेट में अपना कारोबार और अपने ऐशो आराम में रहते हैं। हम तो सर्वहारा है, आम आदमी है, आम आदमी के तरह लोगों के बीच रहते हैं। आजकल तो गांव में रहते हैं, जहां रात हो जाती है लोक संवाद यात्रा में, जहां रात हो जाती है एक बजे रात तक हमारा संवाद चला है, अभी चलाए होंगे तो चलते रहता है।
हम्म, देखा हमने।
और सभी वर्ग के लोगों में, सभी गांव, सभी तरह के लोगों में है। अगर इस तरह का करके देखिए तो पंद्रह दिन एक महीना। हाई प्रोफ़ाइल का जगह भी बिहार नहीं है, महाराष्ट्र भी नहीं हुआ है, ये भी इंग्लैंड अमेरिका नहीं है, ये बिहार है, सीतामढ़ी है।
अच्छा अच्छा Arjun Rai जी, एक और सवाल कि जो विवाद अभी चल रहा है, टिकट की दावेदारी आपकी भी, आपके लोग भी कह रहे हैं कि Arjun Rai सीतामढ़ी के लिए जरूरी है, वो ये दावा कर रहे हैं कि टिकट हमको मिल गया है, नीतीश कुमार ने कह दिया है, तो स्थिति ये हो गई कि इंडिया गठबंधन में कैंडिडेट की लड़ाई हो गई। गठबंधन तो दूसरा चीज है, आपका दावा है कि हम चुनाव लड़ेंगे, उनका कहना है कि हमको कह दिया गया है। स्थिति अगर ऐसी होती है फिर क्या करेंगे आप?
मैं बता रहा हूँ कि हमारा सारा वक्तव्य समझ लीजिए, हम तो अपने पार्टी और सब पार्टी के नेता के बात करते हैं। हमारा जो संवाद यात्रा चल रहा है वो तो उसके बारे में जो भी जानकारी हम अपने नेता को देते रहते हैं। तो हम तो अनुशासित कार्यकर्ता है ना, ये अनुशासन से परे हैं। ये तो कहते हैं कि दूसरे को टिकट मिलेगा तो उनको हम एकदम स्वीकार नहीं करेंगे। अरे भाई 2009 में हम JDU से लड़ रहे थे, JDU से मंत्री थे, ये तो पूरा ठेवना भिरा करके विरोध किए, तो इनके विरोध से क्या हुआ, लाख से ज्यादा वोट से जीत गए। शाहिद अली खान साहब महरूम अब रहे नहीं, वो JDU में मंत्री थे, हमेशा उनका ही विरोध करते रहे हैं। इनका तो ये काम है, लेकिन इनके विरोध का असर ही नहीं होता है, क्योंकि खुद ही वोट लाते हैं पंद्रह सोलह हजार दस हजार, तो क्या विरोध, चार जिला मिला करके तो क्या विरोध कर सकते हैं। जो पाँच हजार वोट एक जिला में लेता हो, तीन हजार लेता हो, वो तो हेरा जाता है इतना वोट हम लोगों का। हाँ,
आश्वस्त हैं आपके, अगर टिकट मिला तो अब लोग पसंद।
मैं कह रहा हूँ वो तो जनता से पूछिए, आप तो सीतामढ़ी को पूरा पूरा जानते हैं, जनता से पूछ लीजिए। जनता अगर पक्ष में है, जनता का प्यार है, और नेता, हमारे नेता आदरणीय लालू यादव जी और श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी, इनका जो आदेश है वो सर माथे पर है। हम दूसरे पार्टी के नेता के यहाँ क्यों जाएँगे? दूसरे गठबंधन हमारे नेताओं का है, पार्टी का है। गठबंधन में क्या तय करना है हमारे नेता समझेंगे ना। हम कौन होते हैं जो दूसरे पार्टी के नेता को कहेंगे कि भाई आपका भी समर्थन चाहिए मुझे। अपने पार्टी में अपने नेता का जो आदेश है वो सर माथे पर है और हम बहुत ही अनुशासित रहे हैं। पद लोलुप आदमी मैं हूँ नहीं, रहता तो मैं चुनाव हार जाता क्या, हम दल नहीं बदल के चले गए होते। हम सिद्धांत के तहत राष्ट्रीय जनता दल में श्री लालू प्रसाद यादव का जो राह है, श्री तेजस्वी यादव का जो विकास मॉडल है, उसके व्याख्यान गांव-गांव लोगों तक पहुंचा रहे, पचास लाख लोगों तक अपने नेता और सरकार के काम को लोगों तक पहुंचा रहे। धूप हो ठंडा हो, हम तो जनता के आदमी हैं।
हम उनके जीवन को ठीक करना चाहते हैं। मौका मिला तो मैंने सीतामढ़ी की तस्वीर बदली है। एक एक लोग से पूछ लीजिए, गांव में चले जाइए, चुनाव हार जाना एक महज परिस्थिति होती है और आगे मौका मिला तो सीतामढ़ी का तकदीर बदल देंगे। हम लोगों के लिए मेरा जीवन है, अपना कोई जीवन नहीं।
तो ये थे हमारे साथ पूर्व सांसद Arjun Rai. उन्होंने साफ तौर पे कहा कि जो चैलेंज दिया गया है कि सर्वे करा लिया जाए, तो अभी भी चुनाव से पहले ही अगर वो इस स्थिति में है, अगर वो सर्वे कराना चाहते हैं तो करा ले, इसलिए कि लोगों से लगातार मिलने का जो दौर है वो अगस्त से शुरू है और ये सिलसिला लगातार जारी रहेगा। लोग हमको तलाश रहे हैं, लोगों ने जो विकास की एक राह भटक गए थे, हालांकि चुनाव में हारना और जीतना एक परिस्थिति के अनुसार होता है, लेकिन उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि जो लोग कम वोट लाते हो वो अगर दावा कर रहे हैं तो ये उनकी नासमझी है, लेकिन समय जब आएगा, लोकसभा का चुनाव का वक्त आएगा, लोगों का प्यार, लोगों का समर्थन और पार्टी का जो विश्वास है हमारे प्रति जरूर नजर आएगा।